हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। आज मैं आपको व्यक्ति की उन आदतों के बारे में बताने वाली हूँ जिन्हें करने से व्यक्ति मुसीबत में पड़ सकता है, इसलिए ध्यान रहे कि ये चीज़ें आप ना करें। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके पास धन दौलत की कमी ना हो, वह ऐसो आराम से अपना जीवन व्यतीत करे। माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। लक्ष्मी का स्वभाव चंचल होता है, वो कभी भी एक जगह पर ज़्यादा समय तक नहीं रहती। इसलिए लोग माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं। कहते हैं कि जिस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है उस घर में धन धान्य की कमी नहीं होती। हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी माना गया है। माँ लक्ष्मी जिस पर प्रसन्न हो जाए उसकी ज़िंदगी में कभी सुख समृद्धि की कमी नहीं आती, उसका घर धन दौलत से भरा रहता है। यही वजह है कि लोग तरह तरह से माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का प्रयास करते रहते हैं। माँ लक्ष्मी धन और वैभव और ऐश्वर्य की देवी है। यही कारण है हर व्यक्ति चाहता है कि उसके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। कभी कभार देखने में आता है कि तमाम प्रयास करने के बाद भी कुछ लोगों के पास सदैव धन की कमी बनी रहती है। धार्मिक मान्यताओं और ज्योतिष की मानी जाए तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, जिसकी वजह से घर में पूजा पाठ और हर तरह के प्रयास करने के बाद भी माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता। तो चलिए जानते हैं कि किन कारणों की वजह से माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त नहीं होती है। खाना बीच में कभी ना छोड़ें। शास्त्रों के अनुसार जिस घर के सदस्य खाना बीच में छोड़कर चले जाते हैं वहाँ माँ लक्ष्मी कभी नहीं रुकती। अन्न का निरादर करने वाले को हमेशा पैसों की किल्लत रहती है। साथ ही खाना खाने से पहले ईश्वर को अवश्य याद करें। कहते हैं कि उस घर में माँ लक्ष्मी वास नहीं होता जहाँ खाना खाने से पहले ईश्वर का धन्यवाद नहीं किया जाता है। घर में सुबह शाम दीपक ना जलाना। हिंदू धर्म में दीपक जलाना बहुत ही शुभ माना गया है। कहा जाता है कि जो लोग घर के मंदिर में सुबह शाम दीपक जलाते हैं वहाँ पर माँ लक्ष्मी हमेशा रहती हैं। जो लोग अपने घर में एक समय भी दीपक नहीं जलाते उन लोगों को कभी भी माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं मिलता है। घर में हमेशा शोर शराबा होना। जिस घर में सदैव शोर शराबा और कला का वातावरण रहता है, लोग एक दूसरे से चिल्लाकर और अपशब्दों का प्रयोग करते हुए बात करते हैं, ऐसे घरों में कभी भी माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता। घर में हमेशा शांतिपूर्ण और सकारात्मक वातावरण बनाकर रखें। जो लोग मधुर वाणी बोलते हैं और सदैव दूसरों की मदद करने के लिए तत्पर रहते हैं, ऐसे लोगों पर माँ लक्ष्मी अपनी कृपा बनाए रखती हैं। नाखून चबाना छोड़ें। शास्त्रों के अनुसार जिस घर में व्यक्ति को अपने दांतों से नाखून चबाने की आदत होती है वहाँ भी कभी माँ लक्ष्मी निवास नहीं करती। व्यक्ति को अपनी इस आदत को तुरंत छोड़ देना चाहिए, इससे माँ लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त हो सकती है।
देर तक सोने वाले लोग। जो लोग स्वभाव से आलसी होते हैं और सुबह बहुत देर तक सोते हैं, उन्हें कभी भी माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं मिलता। ऐसे लोगों की आमदनी कम और खर्चे ज़्यादा रहते हैं। इन लोगों के हाथ में धन कभी नहीं टिकता और ये लोग हमेशा आर्थिक तंगी से झे, झेलते हैं। इसलिए देर तक ना सोएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।